नमस्कार दोस्तों, Love Mantra Upay YouTube channel में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मित्रों, हांडी के द्वारा किसी इंसान को यह चक्र बनाकर कैसे वशीभूत किया जाता है, मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ। यह विशेष पूजा है, खास करके अमावस्या, शनिवार या रविवार को की जाती है और पूर्णिमा के दिन भी इसे अघोरों द्वारा की जाती है। तो इससे क्या होता है कि किसी इंसान को आराम से वश में किया जा सकता है। तो सीधा विधि की ओर बढ़ने से पहले मेरा आपसे निवेदन रहेगा, अगर अब तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आगे चलकर हम आपको और भी टोटके में मंत्र बता पाएँ। आपको क्या करना है, उस इंसान की फ़ोटो लेनी है, क्योंकि फ़ोटो के बिना तो पता नहीं चलेगा, तो फ़ोटो लेना अनिवार्य है। फिर आपको क्या करना है, एक गेहूं के आटे का आपको पुतला बनाना है, छोटा सा पुतला बना लें या फोटो के जितना ही बना लें। उत्तर दिशा की तरफ मुख करें, एक हांडी ले लें, हल्दी के द्वारा आपको एक स्टार बनाना है और आपको सिंदूर चाहिए। सबसे पहले आप इस पुतले को यहाँ बीच में रखकर आप इसका मुंह लाल सिंदूर से लाल कर दें और इसके हाथ पैर लाल कर दें। ये करना अनिवार्य है। इस तरीके से आप इसको लाल कर दें। उसके बाद आपको क्या करना है, इस फोटो को यहाँ रखना है और इसे हांडी के ऊपर इस पुतले को उस इंसान को याद करते हुए, उसका चेहरा याद करते हुए उसके ऊपर रख देना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, इस हांडी के द्वारा इसे इस तरीके से ढक देना है। ढक देने के बाद जो स्क्रीन पर शो मंत्र हो रहा है, इसका 221 बार आपको जाप करना है। निपुणता से 221 बार आप जाप करें और इस कार्य को आपको इस तरीके से रख देने के बाद 3 दिन ऐसे ही इस हांडी को यहाँ पड़े रहने दें। इसलिए एकांत में एक कमरे में करें या घर की छत पर करें। आपके अलावा 3 दिन तक इसे कोई नहीं छेड़े। 3 दिन के बाद आप वहाँ से पुतले को निकालें, हांडी के अंदर डालते हुए डालकर बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें और उस फोटो को आप अपने पास हमेशा रखें। जितना समय आपके पास में फ़ोटो रहेगी, इस Vashikaran का असर उस इंसान पे बने रहेगा और आप जैसा चाहें वैसा उससे कार्य करवा सकते हैं। ये उन लोगों के लिए, आप स्त्री पुरुष किसी के लिए कर सकते हैं, लेकिन जिनकी उम्र 18 से ऊपर है उन्हीं पे ये vashikaran totke काम करता है। इसके अलावा अगर आपके जीवन में कोई अन्य समस्याएं चल रही है और आप उनका समाधान पाना चाहते हैं तो आप बेझिझक होकर मुझे Call WhatsApp कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पर दिए। इसी साथ आपसे इजाज़त चाहता हूँ। धन्यवाद।